सीवान में कल सोसल मेडिया पर एक खबर चल रही थी कि किसी रेस्टूरेंट में इस आइटी का रेड पड़ा है लेकिन न्यूज इंडिया तक में इस खबर की परताल की तो पता चला कि किसी रेस्टूरेंट में नहीं बलकि सीवान स्टेशन के सामने से तीन यूवकों की गिरफतारी की गई है अब हम आपको पूरी कहानी बताएंगे लेकिन आप खुद इन तस्वीरों को देखकर सारा माजरा समझ सकते हैं दरसल पूरा मामला कल 8 जनवरी शाम 4 बजे से 5 बजे की बीच का है जब सीवान स्टेशन के सामने अचानक ही सिविल डेस में S.I.T. की टीम पहुंची जिसके बाद वही से उस पहले वाले यूवक ने दो और यूवकों को कॉल किया कॉल करने के कुछी देर बाद जैसे ही बाइक सवार वो यूवक वहां पहुंचे तभी S.I.T. की टीम उन यूवकों को धर दबोचा हाला की कुछ देर के लिए वहां अफरात अफरी का माहौल मन गई जब तक कुछ समझ पाते लोग तब तक दोने यूवकों को पुलिस अपने साथ लेकर चली गई ये सारा माजरा आप खुद तस्विरों के माध्यम से देख सकते हैं सीवान की पूरी सीवान ही नहीं पूरे उत्तर बिहार का एक मात्र भरोसे मंद चैनल न्यूज इंडिया तक को आप जिस तरह से अपना प्यार देते हैं उसी का नतीज़ा है कि हम आपको सबसे सटिक और किसी भी घटना की महत्तपुन जनकारी देते हैं हम आपको वही खबर दिखाते हैं जो आप देखना चाहते हैं हम सच की तह तक जाते हैं किसी भी तरह के अफ़ाओं में पढ़कर किसी तरह गलत खबर दिखाने से हम पूरी तरह से परहिज करते हैं तो बने रहे हमारे साथ और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें